देश में lockdown के चलते कई राज्यों से मजदूर लगातार पलायन कर रहे हैं। मजदूरों के पलायन को देखते हुए राज्य सरकारों ने भी चिंता जाहिर की है और मजदूरों से एक ही जगह रुकने की अपील की है। ऐसे में UP सरकार मजदूरों को राहत देने के लिए बड़े ऐलान भी कर रही है। इसी के तहत UP के मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने बड़ा फैसला लिया है। योगी सरकार ने MNREGA के 35.40 लाख मजदूरों को राहत देने का फैसला किया है। UP में MNREGA के मजदूरों के खाते में 611 करोड़ रुपए ट्रांसफर किए गए हैं। UP में प्रति मजदूर को औसत 2250 रुपए दिए गए हैं। इस दौरान सीएम योगी ने प्रदेश के पिछहत्तर जिलों के पिछहत्तर मनरेगा मजदूरों से भी वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए संवाद किया है। संवाद के दौरान मुख्यमंत्री Yogi Adityanath ने मजदूरों का हाल जाना। इस दौरान सीएम योगी ने मजदूरों से सरकार का सहयोग करने की अपील भी की है। उन्होंने मजदूरों से कहा कि आपको घबराने की कोई जरूरत नहीं है, आप लोगों को तीन महीने का राशन मुफ्त में दिया जाएगा। दरअसल corona virus के लिए किए गए 21 दिन के lockdown के चलते गरीबों और श्रमिकों को काफी मुश्किलों का सामना करना पड़ रहा है। इसी को ध्यान में रखते हुए योगी सरकार ने मनरेगा मजदूरों के खाते में पैसे डालने का फैसला किया है। योगी सरकार ने इसके पहले UP के 20 लाख दिहाड़ी मजदूरों के खाते में एक एक हजार रुपए की पहली किश्त डीबीटी के जरिए ट्रांसफर किए थे। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार 1 अप्रैल से दिहाड़ी मजदूरों और खाद्य सुरक्षा के कार्ड धारकों को तीन माह का अनाज देगी। इसमें दिहाड़ी मजदूरों और अंत्योदय कार्ड धारकों को मुफ्त राशन मिलेगा। इससे पहले सीएम योगी ने बीजेपी कार्यकर्ताओं से कोरोना के खिलाफ जंग में सहयोग मांगा और उनसे वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बातचीत भी की है बातचीत भी की थी। लखनऊ से अनिल सैनी की रिपोर्ट।